विशेष रिपोर्ट कैसे लिखें? अभी तक हमने इस पाठ में पिछले अंश में ये जाना कि patrakariya lekhan kya hai और उससे संबंधित सावधानियाँ क्या हैं और ध्यान रखने योग्य बातें क्या हैं, और साथ ही फीचर लेखन के बारे में भी जाना कि वो समाचार पत्र और पत्रकारीय लेखन से किस प्रकार समाचार पत्र से अलग होता है और उससे संबंधित सावधानियाँ क्या होती हैं, ध्यान रखने योग्य बातें क्या होती हैं और उससे संबंधित कुछ उदाहरण। इसी पाठ में अब हम विशेष रिपोर्ट के बारे में जानेंगे कि कैसे लिखें। अखबारों और पत्रिकाओं में सामान्य समाचारों के अलावा गहरी छानबीन, विश्लेषण और व्याख्या के आधार पर विशेष रिपोर्टें भी प्रकाशित होती हैं। ऐसी रिपोर्टों को तैयार करने के लिए किसी घटना, समस्या या मुद्दे की गहरी छानबीन की जाती है, उससे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को इकट्ठा किया जाता है और तथ्यों के विश्लेषण के जरिए उसके नतीजे, प्रभाव और कारणों को स्पष्ट किया जाता है। तो कुछ सूचनाएँ ऐसी होती हैं, कुछ खबरें ऐसी होती हैं जिससे संबंधित कई गहरी जांच पड़ताल और छानबीन किए जाते हैं और उसके बाद उस सूचना को एकत्रित करके और उसके नतीजों, प्रभाव और कारणों के साथ उसको लिखा जाता है और पेश किया जाता है। विशेष रिपोर्ट के भी कई प्रकार होते हैं। खोजी report, investigative report, in depth report, विश्लेषणात्मक रिपोर्ट और विवरणात्मक रिपोर्ट। विशेष रिपोर्टों के कुछ प्रमुख प्रकार हैं, ये याद रखने योग्य चीज़ें हैं कि विशेष रिपोर्ट जो है वो तीन तरीके की है, खोजी रिपोर्ट, इन डेप्थ रिपोर्ट और विश्लेषणात्मक और विवरणात्मक। खोजी रिपोर्ट में रिपोर्टर जो है वो मौलिक शोध और छानबीन के जरिए ऐसी सूचनाएँ या तथ्य सामने लाता है जो सार्वजनिक तौर पर पहले से उपलब्ध नहीं थी। और जाहिर है किसी भी सूचना, ऐसी सूचना जिसके बारे में गहरी छानबीन की ज़रूरत है और ऐसी ऐसी जानकारी जो उससे संबंधित पहले नहीं थी उसकी छानबीन करके उस रिपोर्ट को लाना। तो ये जो नाम है इन्हीं में इनका अर्थ छुपा हुआ है। ज़्यादा इस पर मेहनत करने की खास ज़रूरत भी नहीं है, सिर्फ इनके नाम पढ़िए और इनके अर्थ को समझने की कोशिश करिए और इनसे संबंधित जो जानकारी है वो बेहतरीन तरीके से समझ में आएगी। जैसा कि खोजी रिपोर्ट है, इसमें ऐसी छानबीन होती है जिससे संबंधित तथ्य सामने पहले नहीं होते और इसमें खोजबीन की जाती है और उस तथ्यों को सामने लाया जाता है। खोजी रिपोर्ट का इस्तेमाल आमतौर पर भ्रष्टाचार, अनियमितताओं और गड़बड़ियों को उजागर करने के लिए किया जाता है। इन डेप्थ रिपोर्ट में सार्वजनिक तौर पर उपलब्ध सूचनाओं, तथ्यों और आंकड़ों की गहरी छानबीन की जाती है, यानी जो तथ्य उपलब्ध कराए गए हैं वो सही हैं या नहीं, उनकी छानबीन की जाती है इन डेप्थ यानी गहराई में। तो इसके अंतर्गत गहराई में जो है छानबीन की जाती है और उसके आधार पर किसी घटना, समस्या या मुद्दे से जुड़े महत्वपूर्ण पहलुओं को सामने लाया जाता है।
इसी तरह विश्लेषणात्मक रिपोर्ट में जोर किसी घटना या समस्या से जुड़े तथ्यों के विश्लेषण और व्याख्या पर होता है, जबकि विवरणात्मक रिपोर्ट में किसी घटना या समस्या के विस्तृत और बारीक विवरण को प्रस्तुत करने की कोशिश की जाती है। विवरण का अर्थ होता है कि किसी भी विषय को विस्तार से बताना और विश्लेषण जो कि उसके सारे पहलुओं को एक साथ लाकर पेश किया जाए। आमतौर पर विभिन्न प्रकार की विशेष रिपोर्टों को समाचार लेखन की उल्टा पिरामिड शैली में ही लिखा जाता है, लेकिन कई बार ऐसी रिपोर्टों को फीचर शैली में भी लिखा जाता है, क्योंकि ऐसी रिपोर्टें सामान्य समाचारों की तुलना में बड़ी और विस्तृत होती हैं। इसलिए पाठकों की रुचि को बनाए रखने के लिए कई बार उल्टा पिरामिड और फीचर दोनों ही शैलियों को मिलाकर इस्तेमाल किया जाता है और रिपोर्ट बहुत विस्तृत और बड़ी हो तो उसे श्रृंखलाबद्ध करके कई दिनों तक किस्तों में छापा जाता है। तो हमने पहले पढ़ा समाचार लेखन, जिसको उल्टा पिरामिड शैली में लिखा जाता है, फिर फीचर लेखन जिसकी कोई निश्चित शैली नहीं होती है, फिर विशेष रिपोर्ट, विशेष लेखन है जिसमें ज़रूरत पड़ने पर दोनों शैलियों को एक साथ भी लिखा जाता है और दोनों शैलियों में से भी किसी भी शैली का प्रयोग करके भी लिखा जाता है। विशेष रिपोर्ट की भाषा जो है वो सरल, सहज और आम बोलचाल की होनी चाहिए। विशेष रिपोर्ट का एक उदाहरण है बिरहोरों का विलुप्त होता संसार, झबहर, पलामू, बिहार। अखू बिरहोर की विधवा पत्तियों और घास फूस से बनी अपनी कुंभा या झोपड़ी के बगल में चुपचाप बैठी है। बिरहोर बस्ती पलामू जिलों के बालूमठ ब्लॉक में स्थित झबहर गांव के बिल्कुल बाहर है। झबहर लोग के लोग, जिनमें से कुछ ने जिला मुख्यालय डाल्टनगंज के शानदार बंगलों को देखा है, इन कुंभों को एयर कंडीशन कहते हैं। वे ऐसा क्यों कहते हैं, ये हमें उस समय पता चला जब छोटा नागपुर से आने वाले ठंडी हवाएं इन झोपड़ों से होकर गुजरी और ठंड से हमारी हड्डियां कांप गई। बिरहोर की बिरहोर भी आस्ट्रो एशियाटिक भाषाई समूह के हैं, जिनमें हो संथाल या मुंडा जनजाति के लोग आते हैं। वे जंगल के लोग हैं। छोटा नागपुर क्षेत्र की खानाबदोश जाति के ये लोग मुख्य रूप से पलामू, रांची, लोहरदगा, हजारीबाग और सिंहभूम के आसपास विचरते रहते हैं। कई मामलों में बिरहोर लोग अजीबोगरीब प्राणी हैं। और इस तरीके से विशेष रिपोर्ट में इस जाति से संबंधित एक खोजबीन की गई है, विशेष रिपोर्ट लाई गई है और विशेष लेखन लिखा गया है। सरल भाषा का और आम बोलचाल की भाषा का प्रयोग किया गया है और किस तरीके से शुरुआत में एक उल्टा पिरामिड शैली और छह ककारों का प्रयोग करते हुए सारी जानकारी दी गई है और उसके बाद ही फीचर लेखन की का भी इस्तेमाल और प्रयोग करते हुए आगे की चर्चा भी बताई गई है। इनकी जाति भी समाप्त होती जा रही है। उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना में बताया गया कि उस वर्ष इनकी संख्या लगभग चार थी, अब वे महज दो के आसपास हैं। हो सकता है इससे भी कम हो। इसमें उड़ीसा के लगभग 144 और मध्य प्रदेश के सड़सठ भी शामिल हैं। बेशक इनका समूह मुख्य समूह बिहार में है। इस राज्य में उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के समय इनकी संख्या तीन हज़ार चार सौ चौंसठ थी। उन्नीस सौ सतासी में बिहार के एक सरकारी अध्ययन के मुताबिक इनकी संख्या घटकर एक सौ उनसठ हो गई थी। मध्य प्रदेश में इनकी संख्या उन्नीस सौ इकहत्तर से में सात सौ अड़तीस से घटकर उन्नीस सौ इक्यानवे में सड़सठ हो गई थी। अब आप देख सकते हैं किस तरीके से सन के साथ इनकी जनगणना को प्रस्तुत किया गया है, जो कि एक विशेष जो खोज होती है, खोज परक जो समाचार है उसके अंतर्गत हम इसे शामिल कर सकते हैं और विशेष जो है रिपोर्ट के अंतर्गत इसे शामिल कर सकते हैं। तो ये एक बहुत इन डेप्थ जो न्यूज़ तैयार की जाती है उसके अंतर्गत आ सकती है कि किस तरीके से प्रत्येक सन की जानकारी है और वो खाका पूरा दिया गया है यहाँ पर। आगे बढ़ेंगे विचार परक लेखन, लेख, टिप्पणियाँ और संपादकीय। अखबारों में समाचार और फीचर के अलावा विचारपरक सामग्री का भी प्रकाशन होता है। कई अखबारों की पहचान उनके वैचारिक रुझान से होती है। एक तरह से अखबारों में प्रकाशित होने वाले विचारपूर्ण लेखन से उस अखबार की छवि भी बनती है। अखबारों में संपादकीय पृष्ठ पर प्रकाशित होने वाले संपादकीय अग्रलेख, लेख और टिप्पणियाँ इसी विचारपरक पत्रकारिता लेखन की श्रेणी में आते हैं। यानी जहाँ अखबारों के अपने विचार प्रस्तुत करने वाले जो अपने पेज होते हैं, जिनको संपादकीय पेज कहा जाता है, उससे उनकी बहुत पहचान होती है और उनकी प्रसिद्धि भी होती है और उसका एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। तो वो विचारपरक और टिप्पणियाँ जो हैं हमें उसी संपादकीय पृष्ठ पर देखने को मिलती हैं और Patrakaria lekhan ki श्रेणी में भी आते हैं। इसके अलावा विभिन्न विषयों के विशेषज्ञ या वरिष्ठ पत्रकारों के स्तंभ भी विचारपरक लेखन के तहत आते हैं। आप एक उदाहरण दे सकते हैं कि आप नवभारत टाइम्स के संपादकीय पेज पर जा सकते हैं, आपको वहाँ पर ऐसे जो कॉलम है देखने को मिलेंगे जहाँ विशेषज्ञों और वरिष्ठ पत्रकारों के स्तंभ भी देखने को मिलते हैं और उन्हीं को जो है विचारपरक लेखन कहा जाता है। कुछ अखबारों में संपादकीय पृष्ठ के सामने ऑप एड पृष्ठ पर भी विचारपरक लेख, टिप्पणियाँ और स्तंभ प्रकाशित होते हैं। संपादकीय लेखन, अब जो एडिटोरियल पेज होता है उस पे जिसको संपादकीय लेखन कहा जाता है उसके विषय में चर्चा करेंगे। संपादकीय पृष्ठ पर प्रकाशित होने वाले संपादकीय को उस अखबार की अपनी आवाज़ माना जाता है। संपादकीय के जरिए अखबार किसी घटना, समस्या या मुद्दे के प्रति अपनी राय प्रकट करते हैं। संपादकीय किसी व्यक्ति विशेष का विचार नहीं होता, इसलिए उसे किसी के नाम के साथ नहीं छापा जाता। यानी जो एडिटोरियल पेज होता है, क्यों ज़्यादातर जो है उसको एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में उसको एक बेहतरीन हिस्सा माना जाता है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए, जिसको बच्चे बहुत पढ़ते हैं अपने कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी के लिए संपादकीय पेज होता है। क्यों? क्योंकि जो बड़ी बड़ी खबरें होती हैं उस खबर को निष्पक्ष होकर, यानी किसी के पक्ष में होकर उसको नहीं लिखा जाता है और न किसी के द्वारा उस विचार को प्रकट किया जाता है।
बल्कि जो एक कॉमन विचार है, जो कि वास्तविकता है, उस विचार को लेकर, विषय को लेकर, उसको तथ्यों के साथ उस पेज पर पेश किया जाता है। तो ये संपादकीय पेज जो होते हैं वो अखबारों की आवाज़ होते हैं, यानी उनकी उनकी वो उस समाचार पत्रों की जान होती हैं। तो इसलिए उस संपादकीय पेज पर जो है विशेष आपको जो कॉलम है वो देखने को मिलेंगे। संपादकीय के ज़रिए अखबार किसी घटना, समस्या या मुद्दे के प्रति अपनी राय को प्रकट करता है। संपादकीय किसी व्यक्ति विशेष का विचार नहीं होता, इसलिए उसे किसी के नाम के साथ नहीं छापा जाता। संपादकीय लिखने का दायित्व उस अखबार में काम करने वाले संपादक और उनके सहयोगियों पर होता है। आमतौर पर अखबारों में सहायक संपादक और संपादकीय लिखते हैं। कोई बाहर का लेखक या पत्रकार संपादकीय नहीं लिख सकता है। हिंदी के अखबारों में कुछ में तीन, कुछ में दो और कुछ में केवल एक संपादकीय प्रकाशित होता है। संपादकीय का एक उदाहरण प्रस्तुत है। मूल्यांकन का दायरा। अगले विद्यालयी शिक्षा सत्र के विद्यार्थियों के सतत और व्यापक मूल्यांकन की प्रक्रिया लागू हो जाएगी। जो यहाँ पर जो पाठ्यक्रम है, जो सी ए ए के अंतर्गत आती थी, उसके तहत जो मूल्यांकन प्रक्रिया शुरू हुई थी, उसके विषय की चर्चा यहाँ पे की जा रही है। तो यहाँ पर सी सी ए की जो प्रणाली थी, जिसके माध्यम से बच्चों का मूल्यांकन किया जाता था, वो चर्चा को पेश करते हुए यहाँ पर संपादकीय को पेश किया गया है कि अगले विद्यालयी शिक्षा सत्र से विद्यार्थियों के सतत और व्यापक मूल्यांकन की प्रक्रिया को लागू की जाएगी। इसके, इससे पाठ्य पुस्तकों का बोझ और परीक्षा का तनाव कम करने का सरकार का मकसद किसी हद तक पूरा हो सकता है। इस प्रक्रिया को अपनाने का प्रस्ताव राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद का था। फिलहाल लिखित और प्रायोगिक परीक्षाओं के आधार पर मूल्यांकन का प्रावधान है, जबकि विद्यालय में रहते हुए विद्यार्थी की सक्रियता पाठ्य पुस्तकों तक सीमित नहीं होती है। वह खेलकूद, संगीत, भाषण, वाद विवाद जैसी अनेक रचनात्मक गतिविधियों में भी शरीक होता। इनका पाठ्यक्रम से सीधा सीधा कोई संबंध है भले ना हो, पर यह विद्यार्थी के सीखने समझने की प्रक्रिया का हिस्सा होती हैं। जिस प्रणाली के अंतर्गत बच्चे को पाठ्यक्रम से जुड़े हुए पुस्तकों का पाठन करने के साथ साथ जो गतिविधियाँ हैं उनमें भी शामिल कराया जाए, जिससे कि उनका सतत मूल्यांकन यानी पूरी तरीके से उनका जो है मूल्यांकन किया जा सके, उनको आ, उनका कौशल जो है उनको निखारा जा सके। तो इससे संबंधित ये संपादकीय है जो यहाँ पर दिया गया है और जनसत्ता में प्रकाशित ये संपादकीय है जो नीचे लिखा भी गया है। और इस तरीके से ये एक संपादकीय है और संपादकीय देखने के लिए आप किसी भी न्यूज़पेपर का संपादकीय एडिटोरियल पेज देख सकते हैं और बेहतरीन तरीके से उसके कॉलम को पढ़कर समझ सकते हैं कि किसी के किसी विशेष के विचार को वहाँ नहीं प्रस्तुत किया जाता है, बल्कि संपादक के द्वारा एक कॉमन जो विचार होता है, उस विषय को लेकर तथ्यों के साथ उसको वहाँ पर पेश किया जाता है। स्तंभ लेखन। स्तंभ लेखन क्या होता है? इसी तरह स्तंभ लेखन भी विचारपरक लेखन का एक महत्व प्रमुख रूप है। ये भी विचारपरक लेखन का एक रूप है स्तंभ लेखन। कुछ महत्वपूर्ण लेखक अपने खास वैचारिक रुझान के लिए जाने जाते हैं। उनकी अपनी एक लेखन शैली भी विकसित हो जाती है। ऐसे लेखकों की लोकप्रियता को देखकर अखबार उन्हें एक नियमित स्तंभ लिखने का जिम्मा दे देते हैं। स्तंभ का विषय चुनने और उसमें अपने विचार व्यक्त करने की स्तंभ लेखक को पूरी छूट होती है। स्तंभ में लेखक के विचार अभिव्यक्त होते हैं। यही कारण है कि स्तंभ अपने लेखकों और स्तंभ लेखन के लिए एक उदाहरण आपको, आप नवभारत टाइम्स के जो एडिटोरियल पेज में लेफ़्ट लेफ़्ट और में लेफ़्ट साइड कॉर्नर में देख सकते हैं। वहाँ पर एक लेखक का जो है थोड़ा फ़नी और थोड़ा शिक्षा देने वाला भी एक लेख होता है। आप उसको पढ़ सकते हैं उदाहरण के तौर पर और वो पढ़ने के बाद बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाएगा कि stambh lekhan kya hai. तो स्तंभ लेखन जो है किसी लेखक जिसकी एक जी, एक लेखन शैली होती है, वो होती है, उसके अनुसार उसकी लोकप्रियता होती है और लोकप्रियता के आधार पर उसको वो स्तंभ लेखन का जिम्मा दे दिया जाता है। उसी शैली के नाम पर वो जाने और पसंद किए जाते हैं। कुछ स्तंभ इतने लोकप्रिय होते हैं कि अखबार इनके कारण भी पहचाने जाते हैं, लेकिन नए लेखकों को स्तंभ लेखन का मौका नहीं मिलता है। संपादक के नाम पत्र। अखबारों के संपादकीय पृष्ठ पत्र और पत्रिकाओं की शुरुआत में संपादक के नाम पाठकों के पत्र भी प्रकाशित होते हैं। सभी अखबारों में यह एक स्थायी स्तंभ होता है। यह पाठकों का अपना स्तंभ होता है। ये स्तंभ के ज़रिए अखबार के पाठक न सिर्फ़ विभिन्न मुद्दों पर अपनी राय व्यक्त करते हैं, बल्कि जन समस्याओं को भी उठाते हैं। एक तरह से ये स्तंभ जनमत को प्रतिबिंबित करता है। ज़रूरी नहीं कि अखबार पाठकों द्वारा व्यक्त किए गए विचारों से सहमत हो। ये स्तंभ नए लेखकों के लिए लेखन की शुरुआत करने और उन्हें हाथ मांझने का भी अच्छा अवसर देता है। लेख। सभी अखबार संपादकीय पृष्ठ पर समसामयिक मुद्दों पर वरिष्ठ पत्रकारों, वरिष्ठ जो सीनियर होते हैं, वरिष्ठ पत्रकारों और उन विषयों के विशेषज्ञों के लेख प्रकाशित करते हैं। लेखों में किसी विषय या मुद्दे पर विस्तार से चर्चा की जाती है। लेख विशेष रिपोर्ट और फीचर से इस मामले में अलग हैं कि उसमें लेखक के विचारों को प्रमुखता दी जाती है। यानी ये जो लेख होता है वो विशेषता जिसके द्वारा लिखा जाता है उसमें वो अपने जो व्यक्तिगत विचार हैं उसको पेश कर सकता है और उसकी उसी को ही प्रमुखता दी जाती है। और ये अधिकार जो है वरिष्ठ जो लेखक होते हैं उन्हीं को दिया जाता है। लेकिन ये विचार तथ्यों और सूचनाओं पर भी आधारित होते हैं और लेखक उन तथ्यों और सूचनाओं के विश्लेषण और अपने तर्कों के ज़रिए अपनी राय को प्रस्तुत करता है। ऐसा नहीं कि लेखक अपने किसी भी तरीके के विचार को प्रस्तुत कर सकता है, उसको तथ्यों के साथ और विश्लेषण के साथ और सूचनाओं के साथ ही अपने राय को प्रस्तुत करना पड़ता है। लेख लिखने के लिए पर्याप्त तैयारी ज़रूरी होती है। इसके लिए उस विषय से जुड़े सभी तथ्यों और सूचनाओं के अलावा पृष्ठभूमि सामग्री भी जुटानी पड़ती है। यह भी देखना चाहिए कि उस विषय पर दूसरे लेखकों और पत्रकारों के क्या विचार हैं। लेखक, लेख की भी कोई एक निश्चित लेखन शैली नहीं होती है और हर लेखक की अपनी एक शैली होती है। लेकिन अगर आप अखबारों, पत्रिकाओं के लिए लेख लिखना चाहते हैं तो शुरुआत उन विषयों के साथ करनी चाहिए जिस पर आपकी अच्छी पकड़ हो और जानकारी हो। लेख का भी एक प्रारंभ, मध्य और अंत होता है। लेख की शुरुआत में अगर उस विषय के सबसे ताज़ा प्रसंग या घटनाक्रम का विवरण दे दिया जाए और इस फिर उससे जुड़े अन्य पहलुओं को सामने लाया जाए तो लेख का प्रारंभ आकर्षक बन जाता है। इसके बाद तथ्यों की मदद से विश्लेषण करते हुए आखिर में आप अपना निष्कर्ष या मत प्रकट कर सकते हैं। और फिर आता है साक्षात्कार और इंटरव्यू, जो कि आप शनिवार के दिन के जो एडिटोरियल पेज है एनबीटी में, वो उसमें देख सकते हैं साक्षात्कार और इंटरव्यू। समाचार माध्यमों में साक्षात्कार का बहुत महत्व है। पत्रकार एक तरह से साक्षात्कार के ज़रिए ही समाचार, फीचर, विशेष रिपोर्ट और अन्य कई तरह के पत्रकारीय लेखन के लिए कच्चा माल इकट्ठा करते हैं। कच्चा माल ये कि जो ज़्यादातर रिपोर्टर्स जो होते हैं वो इंटरव्यू के आधार पर ही सारी सूचनाओं को ग्रहण करते हैं और उसके आधार पर ही समाचार तैयार करते हैं। लेकिन जो साक्षात्कार, जो सीधे सीधे साक्षात्कार जो आर्टिकल के रूप में दिए जाते हैं, उनकी बात यहाँ हो रही है। साक्षात्कार सिर्फ न्यूज़ इकट्ठा करने के लिए, सूचना इकट्ठा करने के लिए ही नहीं ली जाती हैं, उन्हें डायरेक्ट जो है वो न्यूज़पेपर में, समाचार पत्रों में भी दिया जाता है। पत्रकारी साक्षात्कार और सामान्य बातचीत में ये फ़र्क होता है कि साक्षात्कार में एक पत्रकार किसी अन्य व्यक्ति से तथ्य, उसकी राय और भावनाएँ जानने के लिए सवाल पूछता है। साक्षात्कार का एक स्पष्ट मकसद हो और ढांचा होता है। एक सफल साक्षात्कार के लिए आपके पास न सिर्फ ज्ञान होना चाहिए बल्कि आप में संवेदनशीलता, कूटनीति, धैर्य और साहस जैसे गुण भी होने चाहिए। एक अच्छे और सफल साक्षात्कार के लिए यह ज़रूरी है कि आप जिस विषय पर और जिस व्यक्ति के साथ साक्षात्कार करने जा रहे हैं उसके बारे में आपके पास पर्याप्त जानकारी हो। दूसरे, आप साक्षात्कार से क्या निकालना चाहते हैं इसके बारे में स्पष्ट रहना बहुत ज़रूरी है। आपको ये सवाल पूछने चाहिए जो किसी अखबार के एक आम पाठक के मन में हो सकते हैं। साक्षात्कार को अगर रिकॉर्ड करना संभव हो तो बेहतर है, लेकिन अगर ऐसा संभव ना हो।
तो साक्षात्कार के दौरान आप नोट्स लेते रहें। साक्षात्कार को लिखते समय आप दो में से कोई भी एक तरीका अपना सकते हैं और ये सवाल और फिर जवाब के रूप में लिख सकते हैं या फिर उसे एक आलेख की तरह भी लिख सकते हैं। और इस तरीके से साक्षात्कार को तैयार किया जाता है और उसे लेने के लिए तैयार हुआ जाता है। साक्षात्कार लेने वाले को जिसका साक्षात्कार लिया जाता है, जिसका इंटरव्यू लिया जाता है, उसके लिए पूरी तैयारी करना चाहिए। उस तैयारी में ये आता है कि जिसका इंटरव्यू लिया जा रहा है उसके बारे में पूरी जानकारी हो, कहीं ऐसा ना हो कि आपका ही प्रश्न उस आप पर ही भारी पड़ जाए। और सामने वाले व्यक्ति के पास भी उतना ज्ञान होना चाहिए, इतना धैर्य होना चाहिए और उतनी कूटनीति होनी चाहिए कि वो उसका जवाब उतने ही बेहतरीन तरीके से दे सके। तो ये साक्षात्कार संबंधी जो है तैयारियाँ होती हैं लेने वाले के लिए भी और देने वाले के लिए भी। और जो इंटरव्यू लेता है उसके लिए दो तरीके हैं कि वो साक्षात्कार को या तो रिकॉर्ड कर ले, और रिकॉर्ड नहीं कर सकते तो आप उसको सवाल और जवाब के रूप में लिख सकते हैं या फिर एक आलेख के रूप में भी लिख सकते हैं। और ये यहाँ पर एक व्यक्तिपरक फीचर और समाचार फीचर का एक उदाहरण दिया गया है, जिसको आप किसी भी न्यूज़पेपर के एडिटोरियल पेज में जाकर पढ़ सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि इंटरव्यू जो है आप एनबीटी के सैटरडे वाले एडिटोरियल पेज को पढ़ सकते हैं, वहाँ पर एक इंटरव्यू ज़रूर होता है। तो इस तरीके से इस पाठ के अंतर्गत हमने किस तरीके से समाचार लेखन, फीचर लेखन, विशेष लेखन जिसके अंतर्गत और तीन प्रकार थे वो पढ़े हमने, लेख देखा और इंटरव्यू जो है वो उससे संबंधित जानकारी ली है। पाठ से संबंधित किसी भी परेशानी के होने पर आप कमेंट कर सकते हैं और हम उसका उत्तर देने के लिए की कोशिश करेंगे।